हेलो एवरीवन, मेरा नाम है Chilu और यहाँ Uttarakhand में कुछ लोग मुझे प्यार से सस्ते नशे भी बुलाते हैं।
वैसे मैं ही बुलाती हूँ उसको सस्ते नशे, वो क्यों बाद में बताती हूँ। तो आज हम बात करने वाले हैं चीड़ के पेड़ के बारे में, जो कि Uttarakhand के महत्वपूर्ण पेड़ों में से एक है। यहाँ के लोग चीड़ के पेड़ का बहुत यूज़ करते हैं, चाहे वो उसकी नीडल हो, लकड़ी हो या फिर रेजिन। सबसे पहले बात करते हैं Pine needles की, यानी कि चीड़ के पेड़ की पत्तियों की। सूखी नीडल्स को यहाँ पर Piru के नाम से जाना जाता है। हाईली फ्लेमेबल होने के कारण इनका यूज़ ज़्यादातर जलाने में किया जाता है और गाय भैंसों के बिस्तर के तौर पर भी किया जाता है। Pine resin ग्लू जैसा दिखने वाला एक लिक्विड होता है जो इसके तने से निकलता है, जिसे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के लोग कोनिकल कंटेनर में इकट्ठा करते हैं और इसका ज़्यादातर यूज़ तारपीन का तेल बनाने में किया जाता है। लास्टली बात करते हैं चीड़ के पेड़ की लकड़ी की, जिसका Uttarakhand में बहुत ही ज़्यादा यूज़ किया जाता है। यहाँ गांव में आज भी कुछ घरों में चूल्हों पर खाना बनाया जाता है, जिसके लिए लकड़ियों को ही एज अ फ्यूल यूज़ किया जाता है, जिनमें से एक चीड़ की लकड़ी भी होती है। Now coming back to Chilu. Chilu चीड़ के पेड़ की लकड़ी के उस हिस्से से बनता है जिसमें रेसिन की मात्रा ज़्यादा होती है। ये भी बहुत ज्वलनशील होता है, इसलिए इसका भी ज़्यादातर यूज़ जलाने में किया जाता है। लोग इसका यूज़ मशाल के तौर पे भी करते हैं क्योंकि ये बहुत देर तक जलता है। और हाँ, इसको सस्ते नशे इसलिए बोलती हूँ क्योंकि इससे बहुत ज़्यादा अच्छी खुशबू आती है।